Hello everyone, welcome to our channel. This is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी कक्षा छः व सात के लिए लेकर आई थी प्रवाह गणित की कार्यपुस्तिका की सॉल्यूशन। तो यहाँ हम देखेंगे प्रवाह गणित कार्यपुस्तिका के सॉल्यूशन में आगे बढ़ते हुए कार्यपत्रक 101 से कंटिन्यू। तो सबसे पहले कार्यपत्रक 101 देखेंगे, जिसमें समझेंगे एलसीएम और एचसीएफ। इससे पहले भी हमने समझा है एलसीएम एचसीएफ को, तो यहाँ भी उसी टाइप के क्वेश्चन है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रह किग्रा गेहूँ और पच्चीस किग्रा मक्का को किस बड़े से बड़े बांध द्वारा पूरा तोला जा सकता है? पाँच किग्रा के बाट से। इसी तरह से यहाँ पर देखिए सात और नौ का महत्तम समावर्त्य कितना हो जाएगा? तो सात और नौ का महत्तम समावर्त्य होगा एक। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 12, 16, 24, 36 से भाग देने पर प्रत्येक दशा में सात शेष रहता है, तो वह संख्या रहेगी। देखिए किस तरह से सॉल्व करके दिखा रखा है, और एक सौ इक्यावन वह संख्या होगी। तीन टंकियों का परिमाप 6 मीटर, 10 मीटर, 8 मीटर है। रस्सी की वह छोटी से छोटी लंबाई बताइए जो प्रत्येक टंकी को पूरी बार लपेट सके। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से निकल जाएगा, आप इसका एलसीएम निकल जाएगा और 120 रस्सी की जो लंबाई है वो 120 मीटर आंसर आएगा। चार अंकों की वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो 18, 24 और 32 से विभाज्य है। तो आंसर हो जाएगा, देखिए सॉल्व करेंगे तो एक हज़ार एक सौ बावन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपड़े की कम से कम लंबाई ज्ञात करें जिसमें से 100 सेंटीमीटर, 50 सेंटीमीटर और 75 सेंटीमीटर के पूरे पूरे टुकड़े कटे जा सकें। तो यहाँ पर देखिए 300 सेंटीमीटर आ जाएगा, जिसमें से 100 के भी काट सकते हैं, 75 के भी काट सकते हैं और 50 के भी काट सकते हैं। ठीक है, विद्यालय की तीन कक्षाओं में क्रमशः चौबीस, छत्तीस और साठ साठ छात्राएं पढ़ती हैं। छात्राओं की संख्या समान रखते हुए उन्हें कक्षावार लाइनों में खड़ा करना है। बताओ प्रत्येक लाइन में छात्रों की अधिकतम संख्या कितनी होगी? तो अधिकतम संख्या होगी यहाँ पर बारह छात्राएं। ठीक है, तो ये डन होता है आपका एलसीएम एचसीएफ से रिलेटेड कार्यपत्रक 101। आप देखेंगे कार्यपत्रक 102। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न भिन्नों को योग या घटाने के लिए उचित रूप में लिखिए। तो देखिए यहाँ पर फिगर दे रखे हैं, आपको देखना है। देखिए पाँच में से एक पार्ट शेडेड है तो यानी एक बटा पाँच, यहाँ पर पाँच में से दो है तो ये दो बटा पाँच है, तो दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ हो जाएगा पाँच का तीन, तीन बटा पाँच। इसी तरह से ये पूरा कम्प्लीटली फिल है, पाँच बटा पाँच हो जाएगा, ये माइनस तीन बटा पाँच हो जाएगा तो इक्वल टू हो जाएगा टू बटा टू बाई फाइव। इसी तरह से यहाँ पर सिक्स में से दो पार्ट शेडेड है तो टू बाई सिक्स ये है, तीन पार्ट शेडेड तो यहाँ पर थ्री बाई सिक्स हो जाएगा, दोनों को जोड़ेंगे तो आंसर हो जाएगा five by six. Second question है, असमान हर वाले भिन्नों को जोड़ना और घटाना, योगफल तथा व्यवकलन। पाँच बटा छः में से तीन बटा चार को घटाइए, हमें समान हर वाली तीन बटा चार और पाँच बटा छः के तुल्य भिन्न बनाने की आवश्यकता है। यहाँ हर बार चार और सो छः का एलसीएम बारह आ रहा है, तो देखिए पाँच और छः माइनस तीन बटा चार करेंगे तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपके पास में जब सॉल्व करेंगे तो एक बटा बारह। इसी तरह से आपको देखिए नेक्स्ट संख्या में भी करना है, दो बटा पाँच में से एक बटा तीन को जोड़ना है तो इस तरह से आप जोड़ सकते हैं। इसी तरह से दो बटा तीन में से सात बटा सात को तीन बटा सात को जोड़ना है तो इस तरह से जोड़ लीजिए। ठीक है, इसी तरह से आप नेक्स्ट में भी करेंगे। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन देखेंगे, शुभम ने अपने कमरे की दीवार की दो बटा तीन भाग पर पेंट किया, उसकी बहन माधवी ने उसकी सहायता की और उस दीवार के एक बटा तीन भाग पर पेंट किया। उन दोनों ने मिलकर कुल कितना पेंट किया? तो देखिए टोटली पार्ट तो तीन है तो तीन का तीन पार्ट पार्ट मतलब उन्होंने पूरा कर लिया। दो बटा तीन उसके भाई ने किया और एक बटा तीन उनकी बहन ने किया, तीन बटा तीन भाग हो गया। तो ये डन होता है कार्यपत्रक 102। अब देखेंगे कार्यपत्रक 103। फर्स्ट क्वेश्चन है, हल कीजिए। यहाँ सभी सवालों के हर समान है। देखिए एक बटा अठारह प्लस एक बटा अठारह तो दो बटा अठारह हो जाएगा, क्योंकि हर समान होते हैं तो बस ऊपर वाली संख्या को जोड़ दीजिए और नीचे वाली एज it is आएगी। तो इसमें कोई भी टिपिकल वाला पार्ट तो नहीं रहेगा, आपको कुछ करना ही नहीं है, सिंपली जोड़ना है या घटाना है और नीचे वाली हर को लिख देना है। ठीक है, तो ये सबसे इजी रहता है इन चीज़ों को जोड़ने के लिए अगर हर समान है तो, तो इसलिए पहले हमको क्या करना पड़ता है, हर समान करना पड़ता है अगर नहीं दे रखा होता है तो। ठीक है, हल कीजिए पाँच बटा सात प्लस एक बटा तीन। अब देखिए यहाँ पर हर को समान करने के लिए यहाँ पर देखिए क्या करना पड़ेगा, इक्कीस लाना पड़ेगा, तीन तीन से मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा, देन जोड़ना पड़ेगा और यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा बाईस बटा इक्कीस। इसी तरह से आपको सभी संख्याओं में करना है। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है, सात बटा आठ मीटर तार के दो टुकड़े हो जाते हैं, इनमें से एक टुकड़ा एक बटा चार मीटर है, दूसरे टुकड़े की लंबाई क्या होगी? तो सात बटा आठ में से एक बटा चार यहाँ पर हो जाएगा सात बटा आठ माइनस दो बटा आठ यानी पाँच बटा आठ मीटर। शंकर स्कूल के मैदान का दो से ही एक बटा पाँच मीटर मिनट में चक्कर लगा देता है। राहुल इसी कार्य को सात बटा चार मिनट लेता है करने में। इसमें कौन समय कम लेता है, कितना कम लेता है? तो दो से ही एक बटा पाँच को सॉल्व करेंगे तो ग्यारह बटा पाँच, राहुल का सात बटा चार, हर को समान करेंगे बीस लाएंगे, चार को मल्टीप्लाई करेंगे ग्यारह बटा पाँच से और यहाँ पर पाँच को मल्टीप्लीकेशन करेंगे सात बटा चार से, तो हर समान आ जाएगा। चौवालीस बटा बीस माइनस पैंतीस बटा बीस, अब बीस नीचे लिख दीजिए, चौवालीस से पैंतीस गए तो नौ, नौ बटा बीस मिनट कम लेता है राहुल। ठीक है, तो ये डन होता है कार्यपत्रक 103। अब देखेंगे कार्यपत्रक 104, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, माइनस पाँच प्लस प्लस दो, तो यहाँ पर माइनस पाँच में से प्लस का दो घटेगा, माइनस तीन आंसर बचेगा। इसी तरह से देखिए यहाँ पर ये हो जाएगा प्लस छः, प्लस माइनस करेंगे तो माइनस चार ही रहेगा, तो प्लस का दो आंसर आएगा। इसी तरह से माइनस आठ माइनस दो प्लस टेन करेंगे तो जीरो हो जाएगा, प्लस सत्रह माइनस तीन माइनस दो तो आंसर हो जाएगा प्लस के बारह। निम्नलिखित का योगफल ज्ञात कीजिए, एक सौ बावन और माइनस दो सौ सोलह को करेंगे तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा माइनस चौंसठ। इसी तरह से सभी योगफल को आपको करना है। निम्नलिखित में से मान ज्ञात कीजिए तो माइनस पाँच प्लस आठ माइनस तेरह हो जाएगा, माइनस अठारह प्लस आठ माइनस दस। इसी तरह से आपको सभी को करना है।
तो सिंपली जोड़ना है, माइनस प्लस माइनस रखना है, आपको ये ध्यान रखना है। मल्टीप्लिकेशन में अगर माइनस माइनस है तो प्लस हो जाता है, ठीक है। इन चीज़ों का आपको बेसिकली ध्यान रखना है। तो ये डन होता है कार्यपत्रक 104। अब देखेंगे 105 कार्यपत्रक, नीचे दिए गए प्रश्नों को हल कीजिए। एक प्लस एक बटा दो इंटू एक प्लस दो, एक बटा दो, तो यहाँ पर हो जाएगा ये तीन बटा दो इंटू एक बटा दो, तो यहाँ आंसर हो जाएगा तीन बटा चार। इसी तरह से सभी को सॉल्व करना है मल्टीप्लिकेशन को। इसी तरह से सेकंड क्वेश्चन है, प्रश्नों को हल करें, आठ बटा सात में भाग देना है दो का, माइनस दो करना है फिर उसमें से, तो यहाँ पर देखिए आठ बटा सात भाग दो भाग माइनस दो करेंगे तो माइनस एक है, तो माइनस एक को करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का आठ बटा सात। तो सभी को आपको क ख ग घ जो क्वेश्चन है इसी तरह से आपको करते हुए जाना है। थर्ड क्वेश्चन है, नीचे दिए गए प्रश्नों को हल कीजिए। तीन सही दो बटा आठ को मल्टीप्लिकेशन करना है एक बटा आठ से, तो आंसर हो जाएगा छब्बीस बटा चौंसठ। यहाँ पर आ जाएगा आंसर पाँच बटा बारह, यहाँ पर आ जाएगा पंद्रह बटा आठ और लास्ट आ जाएगा यहाँ पर उन्नीस बटा बारह। नीचे दिए गए प्रश्नों को हल कीजिए। सभी को आपको देखिए भिन्न संख्याएं दे रखी है, हल करना है। माइनस सत्ताईस बटा दस प्लस चौदह बटा दस प्लस चौदह बटा दस, तो यहाँ पर देखिए हर समान है तो हर तो लिख दीजिए माइनस सत्ताईस और ये प्लस के अट्ठाईस हो गए, तो प्लस का अट्ठाईस ज़्यादा है तो यहाँ पर एक पॉजिटिव में आंसर आएगा, ठीक है। तो अट्ठाईस में से सत्ताईस को घटा दो, एक बटा दस, सिंपली था। अगर हर समान रहता है तो बहुत ईजी हो जाता है क्वेश्चन को सॉल्व करने, और अगर नहीं है तो हर समान कर लीजिए। करने के लिए आपको मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ करना ऐसा पड़ेगा कि आपका हर समान हो जाए, ठीक है। तो ये डन होता है आपका कार्यपत्रक 105। तो यहाँ हमने देखा कार्यपत्रक 105, 104, 103, 102, 101 का सॉल्यूशन। आगे के कार्यपत्र और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपकी कक्षा से रिलेटेड देखते रहेंगे, तो जुड़े रहे आपके अपने चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।